नमस्कार दोस्तों, आज फिर आपका स्वागत है Crown Immigration के YouTube चैनल पर। तो आज का जो हमारा विषय है वो है एक success story German student visa की, फ्री स्टडी वाले की। बहुत ही इंटरेस्टिंग केस है हमारे पास, हमारे साथ हमारे क्लाइंट भी साथ में बैठे हुए हैं जो कि लोकल Jalandhar के हैं। तो देखिए, जब भी कोई भी क्लाइंट हमारे पास आता है, पहले सबसे पहले यही जज करता है कि क्या वो कंसल्टेंट अच्छा होगा या नहीं होगा। पहले तो यही टेंशन रहती है। चलो, जब वो ट्यूनिंग बन जाती है फिर बच्चे को यही टेंशन रहती है कि क्या ये मेरा एडमिशन करवा पाएगा या नहीं करवा पाएगा, ये इंटरोगेशन माइंड के अंदर आता है। चलो फिर एडमिशन आ जाता है। एडमिशन आने के बाद फिर और ज़्यादा कन्फ्यूज़न होती है, क्या अभी मेरा visa आ पाएगा या नहीं आ पाएगा। ये आम इंट्यूशंस आती है हर एक क्लाइंट्स के अंदर, इनके अंदर भी आई थी, जो अनदर क्लाइंट आते हैं उनके पास भी आती है, चाहे हमारा काम कितना भी बढ़िया हो, तो ये सबके दिमाग में रहता है। चलो, जब visa भी आ जाता है, visa के बाद फिर नई इंट्यूशंस आती हैं कि क्या मैं अभी जर्मन में पहुंच पाऊँगा या नहीं पहुंच पाऊँगा। चलो, जब पहुंच भी जाता है, पहुंचने के बाद अभी क्या मैं यहाँ पे सेटल हो पाऊँगा या नहीं हो पाऊँगा, क्या मुझे यहाँ पर जॉब मिल पाएगी या नहीं मिल पाएगी, क्या मेरा ये visa आगे एक्सटेंड होगा या नहीं होगा। ऐसे ऐसे क्वेश्चन आते हैं बच्चे के माइंड के अंदर। ये आम नॉर्मल चीज़ें हैं। कोई भी स्टूडेंट है, चाहे मैं भी खुद अगर आप visa अप्लाई करना है या कोई भी चीज़ परचेज़ करनी है तो मेरे अंदर भी ये चीज़ें आएगी। उसके बाद क्वेश्चन आते हैं कि क्या मेरी यहाँ पर पीआर हो पाएगी या नहीं हो पाएगी। वो मिल जाती है तो फिर ये रहता है कि क्या मुझे यहाँ का पासपोर्ट मिल जाएगा कि नहीं मिल जाएगा। ये जितने भी डिज़ायर्स हैं ना, ये ख़त्म होने वाले नहीं हैं, ये आगे से आगे बढ़ते ही रहते हैं। तो इसको भी आपने कंट्रोल करना है। तो इनका visa सक्सेसफुली आया है। इनसे पूछेंगे कि क्या Crown Immigration ने इनको visa की गारंटी दी थी, क्या Crown Immigration की जर्मन एम्बेसी के अंदर कोई सेटिंग है, क्या कोई कंसल्टेंट किसी visa की गारंटी या वारंटी दे सकता है। अच्छा कंसल्टेंट आपका केस लेने के बाद वो आपको बताएगा कि आपके कितने परसेंटेज है, आपका visa प्रोफाइल देखने के बाद visa आने के कितने चांसेस है। जो अच्छा कंसल्टेंट है। जो गप्पी होगा, जिसने आपको चीट करना है, वो गारंटियों से ही स्टार्ट करेगा, आपको मोटिवेशंस वाली स्पीचें बताएगा। मतलब जहाँ पर नहीं भी जाना है, जो गंदी कंट्रीज़ हैं, वो वहाँ पर भी आपको इस वे से भेजेगा कि अभी मैं बेलारूस से आपको शेंगन भेज दूंगा, या यूक्रेन से अभी आपको शेंगन भेज दूंगा, या साइप्रस से या मलेशिया से आपको वहाँ ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड भेज दूंगा। वो इस टाइप के आपको एक्सक्यूज़ेस देगा, मोटिवेशंस देगा। तो प्रोफाइल देखिए कितनी इंटरेस्टिंग है। बच्चे ने अपने लेवल पर भी बहुत एफर्ट किए, क्योंकि फ्री स्टडी का नाम जब आता है हर एक स्टूडेंट यही चाहता है कि मैं उसी कंट्री के अंदर चला जाऊं। और देखिए जर्मन में सबसे बड़ा बेनिफिट, बैचलर करिए, मास्टर करिए, चाहे पीएचडी करिए, इंटायर स्टडी वहाँ की public universities में फ्री है। तो यहाँ पर आपको जो वर्ल्ड की लीडिंग यूनिवर्सिटीज़ है, मैं नहीं कहता ये ये सारा गूगल बाबा कहता है, वहाँ पर सर्च करिए आपको पता चल जाएगा। तो लोगों को ये ऐसी कंट्रीज़ में अगर पढ़ने का जिनका मेन मोटो है, जिन्होंने पढ़ना है, पढ़ने के बाद आगे कुछ करना है, तो उनके लिए जो जर्मन है, जहाँ शेंगन की भी और बहुत सारी कंट्रीज़ हैं, वेस्ट कंट्रीज़ हैं, और Crown Immigration को बहुत अच्छा एक्सपीरियंस है शेंगन की सब कंट्रीज़ के साथ। इवन हम शेंगन को ही डील नहीं करते, हमारे पास मोर देन हंड्रेड कंट्रीज़ के ऑप्शंस हैं। पेशेंस वाला स्टूडेंट लेने की कोशिश करते हैं, प्रोफाइल अच्छी है तो आपको लेंगे। अभी मेरे पास जस्ट अभी टेक आ, मेरे पास अभी Whatsapp मैसेज आया, बच्चा कह रहा है कि मैंने बेलारूस जाना है। तो मैं कहा बेलारूस में क्या करने जाना है, बेलारूस से बढ़िया मैं आपको रोमानिया भेज देता हूँ, वो उससे बढ़िया कंट्री है, यूरोपियन कंट्री है। फिर कहते हैं नहीं सर बेलारूस से मैंने आगे निकल जाना है, वहाँ मेरी सेटिंग है, फलाना है, ये है, वो है। मैं क्या ना तो वहाँ पे कोई जॉब है, ना ही वहाँ पर आप ज़िंदगी में बाहर निकल पाएंगे। अगर आपने वहाँ का visa लेना, एडमिशन लेना, तब हमारे पास संपर्क करें, otherwise we are not interested to take your case. Straight forward मैंने उसके ऊपर लिख दिया। तो अभी इनकी प्रोफाइल के बारे में डिस्कस करेंगे। जर्मन में थोड़ा सा जर्मन एम्बेसी अभी मैंने बहुत टाइम से बार बार वीडियोस में रिपीट करता हूँ कि रिजेक्ट हुई है। कोविड से पहले they are very lenient, उन्होंने फेक डॉक्यूमेंट वालों को भी वीज़ाज़ दिए, जिन्होंने वहाँ पर Blocked account फेल लगाए उनको भी वीज़ाज़ दिए। लेकिन नोवा डेज आइदर आप एक जेन्युइन स्टूडेंट हैं, आपके सेवन बैंड भी आईएलटीएस में है, पब्लिक यूनिवर्सिटी से भी आपका एडमिशन आया हुआ है, मतलब वहाँ वो जर्मन एम्बेसी रैंडमली बच्चों की इंटरव्यूज़ ले रही है, चेक करती है बच्चे की प्रोफिशिएंसी कि बच्चा जेन्युइन है जाने वाला। तो जो प्राइवेट वाले हैं वो बेचारे रिफ्यूज़ल ले रहे हैं, जो वीक प्रोफाइल वाले हैं जिन्होंने वहाँ की प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन लिया हुआ है, उन्होंने वैसे एडमिशन भेज दिए हुए हैं बच्चे की, ना तो उन्होंने परसेंटेज चेक की, ना उन्होंने इंग्लिश प्रोफिशिएंसी चेक की है। तो जब उनको इंटरव्यूज़ आती हैं तो उनको बहुत रिफ्यूज़ल देखने का देखने को मिलती हैं। वो भी बच्चे मुझे संपर्क करते हैं जब रिफ्यूज़ल आ जाती, सर हमें बताइए कि मैंने अभी अपील डालूँ या मैं अनदर कंट्रीज़ में अपना visa अप्लाई करूँ। केस देखने के बाद, उसका रिफ्यूज़ल देखने के बाद मैं बता देता हूँ कि अपना टाइम मत वेस्ट करो जर्मन के ऊपर, अभी आप अनदर कंट्री में डालो, ये ये आपके लिए ऑप्शन है। इटली की मैं लगातार दुहाई डालते आ रहा हूँ पिछले पाँच साल पे, कोई बिलीव नहीं करता। अभी भी इस साल भी बहुत ही माड़े रिजल्ट रहे हैं। बहुत सारे जेन्युइन बच्चों को पचानवे परसेंट जिन बच्चों के परसेंटेज थे, जिनकी बीटेक में नाइन सी जी पी ए थी, उनको भी रिफ्यूज़ल्स मिली है इटली के अंदर। तो ऐसी कंट्री में क्यों डाल रहे हो अपनी एप्लीकेशन जो इंटरनेशनल स्टूडेंट्स को welcome नहीं करती। और मेरे पास ऐसी कंट्रीज़ हैं, visa ऑफिसर के हाथ कांपने स्टार्ट हो जाएंगे अगर आपके नब्बे परसेंट हो, वो अगर आपका visa रिफ्यूज़ करती है तो वो तो समझते कुछ नहीं है इटली वाले। तो ऐसी कंट्रीज़ को आप इंटरनेशनल स्टूडेंट हैं अवॉइड करें जो बच्चों का टाइम एंड मनी वेस्ट करें। पर आपने उन्हीं की माननी जिन्होंने गारंटियाँ, वारंटियाँ और फ्री स्टडी के नाम पर, इटली के नाम पर आपसे पैसे एड़ने हैं। तो प्रोफाइल के बारे में डिस्कस करेंगे, बहुत ही इंटरेस्टिंग प्रोफाइल है और हमारे लिए भी ये बहुत सक्सेसफुल और चैलेंजिंग केस था जब इसने दिया था, क्योंकि बच्चा पढ़ा लिखा है, साढ़े छः बैंड जिसके आईएलटीएस में हो, जो बच्चे ने एमएससी फिजिक्स से की हुई हो, तो वो बच्चे ने अपने लेवल पर भी एफर्ट्स किए होते हैं, पढ़ा लिखा बच्चा होता है, ये तो है नहीं हम प्लस टू वाले बच्चों को डील कर रहे हैं। और Crown Immigration अगर फ्री स्टडी का नाम आता है तो हमारे पास तो क्रीम प्रोफाइल्स ही आती हैं। जो जो क्रीम प्रोफाइल्स होती हैं naturally they are knowing each and everything कि अप्लाई कैसे करना है, कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगने हैं, क्या क्या प्रिकॉशंस लेने हैं, तो उनको हम हैंडल करते हैं। तो बाकी प्रोफाइलें तो छोटी बीक बुक है, उनको तो जो मर्जी बंदा कहता रहे। तो इसने भी अपने लेवल पर काफ़ी एफर्ट्स किए थे। सबसे पहले बड़ा चैलेंज क्या था मेन वहाँ पर आपकी ग्रेडिंग, और बच्चे के जो परसेंटेज थे एमएससी फिजिक्स में वो अप्रॉक्स 59% थे, और टेंथ ट्वेल्थ और बीएससी में बच्चे के नंबर सिर्फ 50% थे। और बच्चे के पास सबसे बढ़िया प्लस पॉइंट 6.5 आईएलटीएस थे। और बच्चे का वहाँ पर Crown Immigration ने पब्लिक यूनिवर्सिटी में इंटायरली इन इंग्लिश मीडियम में एडमिशन करवा कर दिया है मास्टर प्रोग्राम में, वो सक्सेसफुली। और उस दिन भी बड़ा खुश हो गया था जिस दिन इसका एडमिशन ही आया था। visa तो अभी आना था, तो visa भी बच्चे का विदाउट इंटरव्यू आ चुका है और ये भी सक्सेसफुली, ये visa भी मैं दिखा दूं आपको, ये बच्चे का visa है। और ये देखिए, इसको ड्यूरेशन पूछेंगे, एडमिशन कितने के टाइम के अंदर आ गया, visa कितने टाइम के अंदर आ गया, हमारी सर्विसेज कैसी रही है, क्या ये अनदर क्लाइंट्स को या अपने फ्रेंड्स को रिकमेंड करेगा Crown Immigration के बारे में। तो ये एक हम जनरल डिस्कशन इनके साथ भी करते हैं। तो सबसे पहले आपका स्वागत है हमारे चैनल के ऊपर। तो आप सर रहने वाले कहाँ के हैं?
ਸਰ ਮੈਂ Jalandhar ਦਾ ਹੀ ਰਹਿਣ ਵਾਲਾ।
तो आपकी हाईएस्ट एजुकेशन क्या है?
ਮੇਰੀ ਹਾਈਐਸਟ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਐਮਐਸਸੀ ਫਿਜ਼ਿਕਸ ਹੈ।
परसेंटेज कितने के हैं?
ਉਹਦੇ 'ਚ ਮੇਰੀ ਪਰਸੈਂਟੇਜ ਹੈਗੀ 59%।
आईएलटीएस में बैंड कितने हैं?
6.5।
तो जब आप हमारे पास आए थे, हमारा किसी ने रेफरेंस दिया था या हमारा Social Media चेक किया था? कैसे आपको पता चला कि जर्मन के हम काफ़ी एक्सपर्ट हैं?
ਸਰ ਐਕਚੁਅਲੀ ਮੈਂ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਹੀ ਪਹਿਲੇ ਆਪਣੇ ਵੱਲੋਂ ਹੀ ਟਰਾਈ ਕਰਦਾ ਪਿਆ ਸੀ ਜਰਮਨ ਅਪਲਾਈ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ। ਸੋ ਉਹਦੇ ਲਈ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਮੈਨੂੰ ਨੀਡ ਲੱਗੀ ਕਿ ਜਰਮਨ ਲੈਂਗੁਏਜ ਸਿੱਖਣੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਮੈਂ ਇੱਕ ਟੀਚਰ ਦੇ ਕੋਲ ਜਰਮਨ ਲੈਂਗੁਏਜ ਸਿੱਖਣ ਲਈ ਗਿਆ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਜਰਮਨ ਲੈਂਗੁਏਜ ਕਰਾਈ। ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਅੱਗੋਂ ਮੈਨੂੰ ਰਿਕਮੈਂਡ ਕਰਤਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਰਾਊਨ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਜਾ ਕੇ ਮਿਲੋ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਜਾ ਕੇ ਆ ਕੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਅਤੇ ਆਪਣੀ ਸਾਰੀ ਆਪਣੀ ਪ੍ਰੋਫਾਈਲ ਡਿਸਕਸ ਕੀਤੀ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਚਾਂਸਿਸ ਹੈ ਵੀ ਮਿਲ ਵੀ ਸਕਦਾ, ਨਹੀਂ ਵੀ ਮਿਲ ਸਕਦਾ, ਮਤਲਬ ਸ਼ੋਰਿਟੀ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ। ਬਟ ਫਿਰ ਵੀ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਸ਼ੋਰਿਟੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਮਤਲਬ ਸਰ ਨੇ ਆਪਣੇ ਵੱਲੋਂ ਕੋਨਫੀਡੈਂਸ ਦਿਖਾਇਆ ਸੀ ਕਿ ਹਾਂ ਹੋ ਜਾਏਗਾ, ਕਿ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ। ਤਾਂ ਉਸ ਕੇਸ 'ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਚਲੋ ਠੀਕ ਹੈ ਸਰ, ਮੈਂ ਅਪਲਾਈ ਕਰ ਦਿੰਦਾ, ਬਟ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਸਟਾਰਟਿੰਗ ਫੀਸ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਦੇਣੀ। ਅਤੇ ਸਰ ਨੇ ਉਸ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਅਸੈਪਟ ਕੀਤੀ, ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਲੱਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਕੋਈ ਵੀ ਇਹ ਸਟਾਰਟਿੰਗ 'ਚ ਜੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਫੀਸ ਨਾ ਦਈਏ, ਉਹ ਆਈ ਥਿੰਕ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਆਪਣੀ ਸਰਵਿਸ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕਰੇਗਾ। ਅਤੇ ਸਰ ਨੇ ਆਹ ਚੀਜ਼ ਕੀਤੀ ਉਸ ਟਾਈਮ, ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਹੀ ਵਧੀਆ ਵੀ ਲੱਗਾ। ਫਿਰ ਜਦੋਂ ਮੇਰੀ ਅਸੈਪਟੈਂਸ ਆਈ, ਉਸ ਟਾਈਮ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਵੀ ਡਿਮਾਂਡ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਕਿ ਅਸੈਪਟੈਂਸ ਆ ਗਈ ਜਾਂ ਫੀਸ ਦੇ ਦਿਓ। ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਚੱਲਦਾ ਰਿਹਾ। ਫਿਰ ਖੁਦ ਹੀ ਸਰ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਜਾਂ ਚਾਰਜਿਸ ਆਉਣੇ ਤੁਸੀਂ ਖੁਦ ਪੇ ਕਰਨੇ ਆ। ਸੋ ਡਾਇਰੈਕਟਲੀ ਮੈਂ ਖੁਦ ਹੀ ਕੰਮ, ਸਰ ਨੇ ਸਿਰਫ ਮੈਨੂੰ ਗਾਈਡ ਕੀਤਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਿੱਥੇ ਜਾਣਾ, ਕਿੱਦਾਂ ਪੇ ਕਰਨਾ, ਹਰ ਚੀਜ਼ ਸਰ ਨੇ ਸਮਝਾਈ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ। ਤੋ ਐਂਡਲੀ ਜਦੋਂ ਮੇਰੀ ਫਾਈਨਲ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਦਾ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਕੰਪਲੀਟ ਹੋ ਗਿਆ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੇਨ ਫਾਈਲ ਦਾ ਸਬਮਿਟ ਕਰਨ ਦੀ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਆ ਗਿਆ। ਉਹ ਸਰ ਨੇ ਮੇਰੀ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈਲਪ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀ ਜੋ ਵੀ ਚਾਰਜਿਸ ਦੱਸੇ, ਆਪਣਾ ਕੰਮ ਜਿਹੜਾ ਫਾਈਨਲ ਸਬਮਿਸ਼ਨ ਦਾ ਕੰਮ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ।
तो क्लाइंट्स ਨੂੰ अपना visa भी थोड़ा दिखा दीजिए जो है।
ਹਾਂਜੀ ਜ਼ਰੂਰ।
ਹੈ ਮੇਰਾ visa ਜੋ ਕਿ ਮੈਂ ਅਪਰੋਕਸੀਮੇਟ I guess ਜਨਵਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਇਆ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ, ਅਤੇ ਅੱਜ ਮੇਰਾ ਕੱਲ੍ਹ ਦੇ ਦਿਨ ਸੀ ਇੱਕੀ ਤਰੀਕ, ਇੱਕੀ ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਮੇਰਾ visa ਸਬਮਿਟ ਹੋ ਕੇ ਘਰ ਆ ਗਿਆ।
ठीक है। तो देखो जनवरी में इन्होंने हमें केस दिया था। इस वीडियो में मैं एक छोटी सी चीज़ और बताना भूल गया, इसने जर्मन भी की हुई थी, आई थिंक ए लेवल, किस लेवल तक German?
A level German.
A level German भी की हुई थी। अभी ये बताइए जो आपका एडमिशन आया है प्राइवेट यूनिवर्सिटी में आया है या गवर्नमेंट में?
ਸਰ ਮੇਰਾ ਪਬਲਿਕ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਡਮਿਸ਼ਨ ਆਇਆ, ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ
वो ए इंग्लिश मीडियम में आया है या जर्मन टॉट में?
ਇੰਗਲਿਸ਼ ਮੀਡੀਅਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਇਆ, ਜੋ ਕਿ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਇੱਕ ਪਲੱਸ ਬੈਨੀਫਿਟ ਪੁਆਇੰਟ ਹੈ।
तो तो दूसरा ये बताइए कि अगर आपका ये यहाँ पर पब्लिक यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन आया, क्या वहाँ पर कोई ट्यूशन फीस है?
ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜੀ, ਕੋਈ ਟਿਊਸ਼ਨ ਫੀਸ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਹਾਂ, ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਦੀ ਆਪਣੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਜੋ ਕਿ ਇੱਕ ਐਗਜ਼ਾਮੀਨੇਸ਼ਨ ਫੀਸ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਉਹ I guess ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਗਾਈਡਲਾਈਨਸ ਦਿੱਤੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਕਿ ਉਹ ਹਰ ਇੱਕ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਪੇ ਕਰਨੀਆਂ ਪੈਂਦੀਆਂ।
वो ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਹੈਗੀ ਆ?
ਉਹ I guess ਪੱਚੀ ਕੁ ਹਜ਼ਾਰ ਬਣਦੀ ਇੰਡੀਅਨ ਰੁਪੀਸ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਤਿੰਨ ਸੌ ਅੱਠ ਕੁ ਯੂਰੋ ਸੀਗੀ।
नहीं यूरो। हाँ देखो वहाँ पर जो उनकी लाइब्रेरी फ़ीस है या एग्ज़ामिनेशन फ़ीस है थ्री हंड्रेड यूरो की, पच्चीस हज़ार रुपया, और फ्री स्टडी पढ़ने के लिए जा रहा है। अभी हमने अपने जो सर्विस चार्ज इनसे डिसाइड किए थे, जब visa आ गया हम ले रहे हैं। और अभी हमारा जो आने वाला जो सिस्टम है जर्मन का, हम जब किसी भी बच्चे का केस लेते हैं पंद्रह हज़ार रुपया एडवांस में हम लेते हैं, प्लस जब बच्चे ने एडमिशन आ जाता है, एडमिशन आने के बाद भी पंद्रह हज़ार रुपया हमारा थर्टी थाउजेंड, बाकी जो हमारी फ़ीस है व्हाट्सएवर, जहाँ पर आपने फ्री पढ़ने के लिए जाना है, आप ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, यूके में दस दस बारह बारह लाख रुपए की फ़ीसें देकर जा रहे हो, और मैं आपको फ्री में वहाँ की पब्लिक यूनिवर्सिटीज़ में, बेस्ट यूनिवर्सिटीज़ में भेज रहा हूँ, तो मेरे भी जो फीस व्हाट्सएवर चार्जेस है मैं वो उस टाइम लेता हूँ जब आपका सक्सेसफुली visa आ जाता है। तो अभी आप किसी को रिकमेंड करेंगे Crown Immigration के बारे में, जैसे आपको सर्विसेज के बारे में कैसी सर्विसेज लगी?
ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ, ਮੇਰਾ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਣੇ ਹੀ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭਤੀਜਾ ਹੈਗਾ, ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਕੱਲ੍ਹ ਹੀ ਡਿਸਕਸ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਮਿਲਵਾ ਕੇ ਲਿਆਵਾਂਗਾ ਕਰਾਉਣ ਵਾਲੇ ਸਰ ਨੂੰ ਅਤੇ ਤੇਰੀ ਪ੍ਰੋਫਾਈਲ ਡਿਸਕਸ ਕਰਾਂਗੇ ਅਤੇ ਜੋ ਵੀ ਉਹ ਬਣੇਗਾ ਤੇਰੀ ਪ੍ਰੋਫਾਈਲ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਅਤੇ ਉਹ ਅੱਗੇ ਤੇਰੀ ਹੈਲਪ ਕਰਨਗੇ।
तो देखो कैसा ट्रस्ट है, केस आया है, साथ में रेफरेंस भी प्रोवाइड कर रहा है। सबसे पहले ये बताइए ट्रांसपेरेंसी कैसी है हमारी? सबसे पहले कोई ब्लैकमेलिंग, कोई आपके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट, कोई आपका पासपोर्ट हमारे पास आए, कुछ ऐसा है ये बताइए।
ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਡਾਕੂਮੈਂਟ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਸਬਮਿਟ ਕੀਤਾ, ਸਿਰਫ ਆਪਣੀ ਫੋਟੋ ਕਾਪੀਜ਼ ਦੇ ਕੇ ਗਿਆ ਜੋ ਐਜ਼ ਪਰ I guess ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੁੰਦੀਆਂ ਸਬਮਿਟ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ।
अभी आप पासपोर्ट सबमिशन करवाने के लिए पासपोर्ट आपके घर में डिलीवर हुआ या Crown Immigration के पास?
ਪਾਸਵਰਡ ਮੇਰੇ ਘਰ ਹੀ ਆਇਆ।
तो देखिए क्लाइंट के अंदर भी कितनी ट्रांसपेरेंसी है। जो बिजनेसमैन होता है वो भी ये डरता है कि मेरे पैसे ना मर जाएं, और जो क्लाइंट होता है वो ये लगता है कि ये मुझे मेरे साथ कोई धोखा ना कर दें, कोई फ्रॉड ना कर दें। मैंने फिर बताया हमारी कभी भी बैड इंटेंशन नहीं है किसी भी सिंगल पर्सन, चाहे ये है चाहे कोई भी है, किसी के साथ कोई चीट करने की। हम to the point straight forward बात करते हैं, येस और नो में होने वाला है येस, नहीं हो तो वैसे ही हाथ जोड़ देते हैं। एक चीज़ और पूछनी है आपसे, लोग मार्केट के अंदर गारंटियाँ वारंटियाँ वर्ड बोलते हैं, हंड्रेड परसेंट हम करवा कर देंगे। अभी ये बताइए, जो आप ये visa आया है आपका, क्या Crown Immigration की एम्बेसी के अंदर सेटिंग के कारण आया या इनके स्किल के कारण आया, या मतलब आपको क्या लगता है जो गारंटियाँ वारंटियाँ लोग बताते रहते हैं वीज़ाज के बारे में?
ਸਰ ਜਿੱਥੇ ਤੱਕ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਆਪਣਾ ਇੱਕ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਹੁੰਦਾ ਹਰ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਦਾ, ਉਹਦੇ ਕਰਕੇ ਹੀ ਮਤਲਬ ਪ੍ਰੋਫਾਈਲ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਚੈੱਕ ਕੀਤਾ ਕਿ ਜਿੱਥੇ ਮੇਰੀ ਐਲੀਜੀਬਲ
आपको लगता होगा किसी एजेंट की ऐसी एम्बेसियों में सेटिंग हो सकती है, कनाडा जैसे, जर्मन जैसे, ये ऐसी एम्बेसियों में कुछ?
ਜਿੱਥੇ ਤੱਕ ਮੈਂ ਹਜੇ ਖੁਦ ਹਰ ਹਰ ਵਾਰੀ ਜੋ ਵੀ ਸਬਮਿਸ਼ਨ ਹੋਈ ਹੈ ਜ ਐਮਬੈਸੀ ਜਾ ਕੇ ਮੈਂ ਖੁਦ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਮੈਨੂੰ ਆਈ ਗੈਸ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਕਿਸੇ ਦੀ ਕੋਈ ਉੱਥੇ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ।
अभी देखिए, मुझे चौदह से सोलह साल एक्सपीरियंस हो चुका है, तो मैं खुद आपको बार बार वो वर्ड रिपीट करने की कोशिश करता हूँ कि जो लोग आपको मोटिवेशंस देते हैं स्पेशली फॉर visa, वहाँ पर हंड्रेड परसेंट लोचा है, वहाँ से आपने अपने आप को सेफ रखना है। तो अगर आप लगातार इस टाइप की Success Stories देखना चाहते हैं, जहाँ आप अपना visa अप्लाई करना चाहते हैं, जहाँ आप ऑलरेडी फेडअप हैं किसी अनदर कंसल्टेंट से, जहाँ आपका आठ दस बार भी रिफ्यूज्ड है केस, बट आपकी प्रोफाइल अच्छी है, तो आप हमारा एक बार ओपिनियन जरूर लें। लेकिन मैं इस वीडियो में फिर बता दूं, सीरियस हैं तो तब हमसे चैट करें या हमें संपर्क करें। अगर वैसे ही टाइम पास है तो प्लीज़ अवॉइड करें हमें, क्योंकि वी आर ऑलरेडी बहुत बिजी हैं। तो इस टाइप की अगर आप Success Stories लगातार देखना चाहते हैं तो आप इमीडिएटली Crown Immigration के YouTube चैनल को सब्सक्राइब, साथ में लगे बेल आइकन को जरूर पुश करें। अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी उसको लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। Thank you.